आप जाएंगे तो आप अपने स्थानीय स्तर पर जाएंगे या फिर योगी जी के चेहरे पर जाएंगे चुनाव में?
हर खिलाड़ी कैप्टन के अंडर में ही खेलता है और कैप्टन के दिशा निर्देशन में काम करता है।
खोलते ही आपने बड़ी शानदार तरीके से घुमा दिया बातों को। हम लोग जब आ रहे थे हमारी तबीयत तो दुरुस्त है, बढ़िया है, लेकिन गाड़ी की तबीयत खराब हो गई क्योंकि सड़कों की जो तबीयत है वो ठीक नहीं नजर आई। गड्ढों में सड़क है या सड़क पर गड्ढे, ये आप भी अच्छे भली भांति जानते हो। आपकी विधानसभा में आपने कोरोना काल पर काबू पाने के लिए क्या कुछ किया? परीक्षा देनी है आपको, लेकिन उससे पहले एक और परीक्षा है, वो है पार्टी टिकट की परीक्षा। आप अखिलेश यादव जी को कहाँ आंक रहे हैं अपने कैप्टन के मुकाबले में?
कहीं का ईंट कहीं का रोड़ा और भानुमति से कुनमा जोड़ा।
नमस्कार, News World India के खास कार्यक्रम माहौल गर्म है में आपका स्वागत है। हमारी चुनावी यात्रा दरअसल यथावत अभी तक जारी है। पश्चिमी uttar pradesh के बाद अब हम लोग आ चुके हैं फर्रुखाबाद। फर्रुखाबाद की भोजपुर विधानसभा में मैं इस वक्त मौजूद हूं। यहाँ एक ऐसे नेता के साथ आज मैं बातचीत करूंगा और आपकी चर्चा आपको जोड़ूंगा जो दरअसल चर्चा में रहते हैं। अब चर्चा में रहने का मतलब होता है कि जो नेता चर्चा में रहते हैं उनका खर्चा और पर्चा दोनों दुरुस्त रहते हैं। तो ऐसे ही आज हमारे साथ विधायक भोजपुर के नागेंद्र सिंह राठौर जी मौजूद हैं। सबसे पहले तो विधायक जी आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे खास कार्यक्रम में।
नमस्कार, धन्यवाद।
विधायक जी, सबसे पहला सवाल तो ये इसलिए रहेगा क्योंकि आप सत्ता में हैं, आपकी प्रदेश में आपकी पार्टी है, सत्ता में है, आप यहाँ विधायक हैं। तीन पॉइंट वो आप मुझे गिनवाइएगा जो आपको लगता हो कि आपने पूरी ताकत के साथ इस विधानसभा के लिए किए और जिसके जरिए आज जनता जो है वो आपसे खुश है और आप एक बार फिर से सत्ता में वापसी करेंगे।
पहले तो आपने जो नेता शब्द का प्रयोग किया, मैं उस पर सहमत नहीं हूँ। मैं मोदी जी और योगी जी का सिपाही हूँ और एक कार्यकर्ता होने के नाते जो हमारा कर्तव्य है हम उसका निर्वहन करते हैं, इसलिए हम नेता नहीं हैं। और जो हमारा राष्ट्रीय नेतृत्व, विश्व का सर्वशक्तिमान नेता अपने को चौकीदार कहता है, तो फिर हम नेता कैसे हो सकते हैं? पहले तो मेरा ये विषय है। दूसरी बात,
परिचय खोलते ही आपने बड़ी शानदार तरीके से घुमा दिया बातों को। चलिए तीन पॉइंट जानने की कोशिश करेंगे जो आपने शानदार आपको लगता हो कि ये काम मैंने बहुत बढ़िया किया अपने क्षेत्र के लिए।
सबसे बड़ी बात ये, हमारी विधानसभा में कई ऐसे लगभग दो दर्जन के लगभग गांव थे जिनको कि देश जब से स्वतंत्र हुआ है तब से आज तक सड़क कैसी होती है वहाँ के नागरिकों को, वहाँ की आम जनता को पता नहीं था। सर्दी में, बरसात में जब कभी कोई बीमार होता था तो बहुत बहुत ही मुश्किलों का सामना उन्हें करना पड़ता था। मैं अब ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि ऐसा कोई गांव मजरा नहीं है जिसको सड़क से नहीं जोड़ दिया गया। नंबर दो, हमारे यहाँ एक स्थान है सिंगी रामपुर, सिंगी जिसकी तपोभूमि है। हमने चुनाव में भी कहा था कि इसको हम धार्मिक स्थान के रूप में घोषित करा करके इसका उच्चीकरण कराएंगे और माननीय योगी जी के आशीर्वाद से उसको धार्मिक पर्यटक स्थल घोषित किया गया है। और वहाँ एक करोड़ रुपए से उस पचास लाख एक बार आया और पचास लाख से अभी उच्चीकरण का काम चल रहा है। धीरे धीरे आगे चलने के बाद 2022 में जब पुनः योगी जी मुख्यमंत्री बनेंगे तो सिंगी रामपुर को एक राष्ट्रीय स्तर पर जो स्थान प्राप्त है उसी भव्यता मिलेगी, ऐसा मेरा मानना है। नंबर तीन, दो ऐसे काम हैं जो भोजपुर विधानसभा में खेलो इंडिया खेलो के अंतर्गत पहला स्टेडियम इस जनपद में भोजपुर विधानसभा में बन रहा है और एक सौ चौदह, एक सौ बत्तीस के वी ए का सब इस सब स्टेशन 114 करोड़ का भोजपुर विधानसभा में बन रहा है। तो सड़क और खेल और बिजली की उपलब्धता किसानों के लिए, आम लोगों के लिए, स्वास्थ्य की सेवाएं और सबसे बड़ा मुद्दा जो uttar pradesh में पूर्व की सरकार में कानून व्यवस्था का था, मैं ये दावे के साथ कह सकता हूं कि चाहे कमालगंज हो चाहे मोहम्मदाबाद हो, गुंडागर्दी नाम की कोई चीज अब दिखाई नहीं देती है, जिसका पूरा श्रेय माननीय योगी जी को जाता है।
ठीक, आपने बड़ी खूबसूरती के साथ तीन जो अपने काम किया आपने गिनाए, तीन के साथ आपने दो चार काम और जोड़ दिए जो आपने किया। पहली चीज मैं जानना चाहूंगा, आपने सड़कों को लेकर बात करी, इसलिए मैं सड़क पर ही जा रहा हूँ। हाँ, यहाँ डेंगू के चक्कर में डेंगू के चक्कर में काफी हमने देखा कि लोगों की तबीयत जो थी वो खराब रही। हम लोग जब आ रहे थे हमारी तबीयत तो दुरुस्त है, बढ़िया है, लेकिन गाड़ी की तबीयत खराब हो गई क्योंकि सड़कों की जो तबीयत है वो ठीक नहीं नजर आई। गड्ढों में सड़क है या सड़क पर गड्ढे, ये आप भी अच्छे भली भांति जानते होंगे, तो इस पर थोड़ा जानना चाहेंगे, लोग भी इस पर चर्चा कर रहे हैं।
हाँ, बिल्कुल
हाँ,
हमारी विधानसभा में सिर्फ एक सड़क ऐसी है जो किसी कारणों बस बेबर से और सेंटर जेल तक जो एनएच में चले जाने के कारण वर्ल्ड बैंक से उसकी स्वीकृति हो गई है और चूंकि एनएच में जब कोई रोड चली जाती है तो उसका मेंटेनेंस जो है वो प्रदेश सरकार से उसमें उसमें नहीं रहता है, इसलिए। लेकिन हम लोग फिर भी अभी दो दिन पहले हमने और माननीय सांसद मुकेश राजपूत जी ने एनएच वालों से बात की थी कि जब तक टेंडर हो और नई सड़क आप नया निर्माण शुरू करें तब तक इसके जो गड्ढे हैं वो पैचिंग हो जाए ताकि आम जन को निकलने में सुविधा हो। ऐसा मेरा मानना है कि ये इस महीने में उस पर कार्रवाई होगी और वो गड्ढे भर दिए जाएंगे। क्योंकि एनएच में जाने के कारण उसमें नवनिर्माण होना है, इसलिए एक सड़क तो खराब है, बाकी आपको हमारे यहाँ हर सड़क अगर खराब है तो अंडर कंस्ट्रक्शन है, अन्यथा सब बनी हुई मिलेंगी।
ठीक है, चलिए ठीक है। आपके कार्यकाल का जो ज्यादातर समय था वो कोरोना काल में चला गया, तो जो कोरोना काल के दौरान आपने किस तरीके से काम किया क्षेत्र की जनता के लिए, किस तरीके से, क्योंकि पूरी दुनिया विश्व से त्रस्त रहा है, आपकी विधानसभा में आपने कोरोना काल पर काबू पाने के लिए क्या कुछ किया था?
देश में मैं समझता हूँ भारतीय जनता पार्टी ऐसा पहला राजनीतिक दल है जिसके हर कार्यकर्ता ने इस संकट की घड़ी में नागरिक को जहां जिस स्थिति में था उसकी मदद करने का कार्य किया है। और मुझे ये कहने में कोई संकोच नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी का एक सिपाही होने के कारण, एक सेवक होने के कारण कोरोना काल काल में जब लॉकडाउन लगा हुआ था तो मैंने प्रत्येक बूथ पर सैनिटाइजर और मास्क का वितरण किया तथा बाहर से आने वाले लोगों के लिए और उन कर्मचारियों के लिए जिनको हम कोरोना वॉरियर्स के रूप में देखते हैं, चाहे वो बैंक हो, चाहे वो पुलिस के लोग हों, जो लोग इस, इस तरीके से सेवा कर रहे थे, उनके भोजन से लेकर के तमाम व्यवस्थाओं का कार्य हमने सुचारू रूप से करने का काम किया है। इसमें कोई दम्भ की बात नहीं है, ये हमारा कर्तव्य था और पार्टी के नेतृत्व के निर्देशों के अनुरूप करना आवश्यकी भी था, वो मैंने करने का काम किया है। नंबर दो, जब अभी सेकेंड लॉकडाउन शुरू हुआ, ऑक्सीजन की बहुत क्राइसिस रही है। एकदम से जो बाढ़ आई थी इसके कारण एक ऑक्सीजन की समस्या बनी, लेकिन उसको आपूर्ति करने में हम लोगों ने प्रयास किए और यहाँ के तत्कालीन जिलाधिकारी मानवेंद्र सिंह ने उस समय जो सतर्कता और कोऑपरेशन हम लोगों के साथ किया, उसके फलस्वरूप फर्रुखाबाद में अतिशीघ्र ही ऑक्सीजन की उपलब्धता सुनिश्चित हुई तथा भविष्य को दृष्टिगत रखते हुए माननीय मोदी जी और योगी जी के जो परिकल्पना है कि भविष्य में कोई महामारी आए तो ऑक्सीजन जैसी समस्या का समा, समाधान रहे, तो हमारे यहाँ दो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र हैं जिन्हें हम सीएससी कहते हैं, एक कमालगंज, एक मोहम्मदाबाद। मोहम्मदाबाद में शुगर केन की तरफ से एक ऑक्सीजन प्लांट लगाने का काम हुआ है और कमालगंज में हमने अपनी विधायक निधि से 20 बेड का ऑक्सीजन प्लांट लगाने का कार्य किया है ताकि आने वाले समय में किसी भी परिस्थिति से जनता को किसी तरीके की कोई परेशानी ना हो।
नहीं, बहुत अच्छी बात है कि भविष्य को देखते हुए भी आपने अभी से व्यवस्थाओं को जो है सुचारू रूप से करना शुरू कर दिया है। विधायक जी देखिए, शिक्षा के अगर संदर्भ में बात करूं तो छह महीने में परीक्षा होती है, एक साल में परीक्षा होती है, लेकिन नेता हैं आप, विधायक हैं, पांच साल में अमूमन अपवाद को छोड़ दें, पांच साल में परीक्षा देनी होती है। परीक्षा देनी है आपको, लेकिन उससे पहले एक और परीक्षा है, वो है पार्टी टिकट की परीक्षा। तो इस बार मैंने देखा एक चीज जनता ने भी मुझको बताई जो आपकी विधानसभा के लोग थे, कि इस बार काफी लोग हैं जो दावेदारी कर रहे हैं टिकट की, इसमें नाम जो है वो आपको पता होंगे। तो वो जो दावेदारी है और वहां पर आप अपने आप को कहां पा रहे हैं, नाम भी बता देता हूं आपको, अभय सिंह हुए, इसके साथ ही और भी अन्य नाम है। तो आपको ये जो नाम पता है इनको आप कहां आंक रहे हैं, अपने आप को इनसे कहां आंकते हैं?
ऐसा है, मैं इस विषय पर कुछ ज़्यादा नहीं कहना चाहता, सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ दो सत दो हज़ार सत्रह में भी ये लोग इसी लाइन में थे और जनता का जो आशीर्वाद मेरे साथ था, जनता का जो भावनाएं मेरे साथ थी, ऊपर वाले की कृपा और पार्टी ने जो मुझ पर विश्वास किया, मुझे सेवा करने का अवसर दिया। पार्टी का निर्णय ही सर्वमान्य हुआ है और मुझे पूरा विश्वास है कि माननीय योगी जी और प्रदेश नेतृत्व का आशीर्वाद हमें प्राप्त होगा और एक बार फिर भोजपुर अपना नया इतिहास लिखेगी। इतना ही मुझे इस विषय पर कहना।
तो इस बार जो चुनाव में आप जाएंगे तो आप अपने स्थानीय स्तर पर जाएंगे या फिर योगी जी के चेहरे पर जाएंगे चुनाव में?
देखो, नेतृत्व की नीतियां माननीय मोदी जी और योगी जी का चेहरा तो अब राष्ट्रीय स्तर और विश्व स्तर पर चर्चित है। आप देख लीजिए, योगी जी ने इस कोविड काल में जिस तरीके से काबू पाया है, उसकी प्रशंसा सुप्रीम कोर्ट ने की है, उसकी प्रशंसा डब्ल्यू एच ओ ने की है, तो ये तो विश्व स्तर का चेहरा हो गया। तो ये तो हमें गर्व है कि हम ऐसे चेहरों के साथ काम करते हैं, हम उसके सिपाही हैं जिसका कैप्टन माननीय योगी जी हैं और उसके सुपर कैप्टन माननीय मोदी जी हैं।
अच्छा, आप कैप्टनसी के अंडर में लड़के चुनाव लड़ेंगे इस बार।
हर, हर खिलाड़ी कैप्टन सिंह के अंदर में खेलता है।
ठीक
ये खेल भावना है कि हर खिलाड़ी कैप्टन के अंडर में ही खेलता है और कैप्टन के दिशा निर्देशन में काम करता है।
ठीक है, अगर कैप्टन कैप्टन की बात करें तो जो मुख्य विपक्ष है, मान लिया अखिलेश यादव जी, आप अखिलेश यादव जी को कहाँ आंक रहे हैं अपने कैप्टन के मुकाबले में?
मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूं, अमृत और विष एक जगह रह सकते हैं क्या?
आप अखिलेश यादव को विष बताना चाह रहे हैं?
नहीं नहीं, मैं किसी को विष नहीं बना। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, राम और रावण क्या एक जगह रह सकते हैं क्या? अगर नहीं है तो एक तरफ समाजवादी पार्टी लौह पुरुष सरदार पटेल की जयंती को बड़ी धूमधाम से मनाती है, जिनकी सोच अखंड भारत की थी, और दूसरी तरफ जिन्ना को स्वतंत्रता संग्राम सेनानी ला करके उनके समकक्ष खड़ा करने का विचार करती है। ये जनता है, ये सब जानती है। ये तुष्टीकरण की नीति, मंदिर में जाने का दिखावा, नकली पूजा अर्चना करना, ये सब जानती है और ये जनता जनार्दन है। इसीलिए प्रजातंत्र में जनता को जनार्दन कहा गया है और वोट देने का अधिकार है उसे मतदाता कहा गया है। दाता एक ही होता है, लेकिन चूंकि राजनीति में प्रजातंत्र में मत का प्रयोग होता है इसलिए वो दाता है। तो ये सब जानता है। ये उन लोगों के अपनी तुष्टिकरण है, कहीं का ईंट कहीं का रोड़ा और भानुमति से कुनमा जोड़ा। मैं इतना ही कहूंगा।
ठीक है, नहीं विधायक जी देखिए, ऊपरी ऊपरी बातें ठीक है, आपकी मजबूत पार्टी है, कैडर बहुत मजबूत है, सबसे बड़ी पार्टी है, लेकिन विधायक जी एक आम आदमी के घर जाएं तो उसके लिए खाना बनाना मुश्किल हो रहा है, सरसों का तेल महंगा है, उसके लिए कहीं बाहर जाना मुश्किल हो रहा है, पेट्रोल डीजल महंगा है, तो महंगाई कहीं ना कहीं आपको नहीं लगता कि नुकसान कर सकती है?
मैं आपसे ये पूछता हूँ, मेरी विधानसभा ग्रामीण क्षेत्र है, ठीक है, गांव के स्तर पर आदमी को क्या चाहिए? कानून की
खाद भी चाहिए फिर,
कानून की आवश्यकता, सुरक्षा उसे मिले, सड़क उसे मिले, शिक्षा उसे मिले, स्वास्थ्य की सारी सुविधाएं मिले और भरण पोषण के लिए खाना मिले। माननीय मोदी जी और माननीय योगी जी ने इस कोरोना काल में फ्री में राशन देने का काम किया है। आप समझ लीजिए, आप कहीं भी जाकर के देख लीजिए, किसी घर में ऐसा नहीं है कि कहीं भुखमरी की जरूरत पड़ी हो इस कार्यकाल में भी, जबकि तमाम जगहों से बाहर से लोग पलायन करके आए थे, उनके भी खाने की व्यवस्था माननीय योगी जी ने की है। और आज भी अभी नवंबर तक प्रधानमंत्री जी का आदेश था, माननीय मुख्यमंत्री जी ने उसे मार्च तक कर दिया है। खाने की सारी व्यवस्थाएं कर दी गई हैं। और अब मुख्यमंत्री जी ने यह कहा है कि खाद्य तेल दाल भी हम देंगे। महंगाई की जहां तक बात है, तो अगर महंगाई की बात है तो अभी माननीय मोदी जी ने जो पेट्रोल के एक्साइज ड्यूटी कम की है, डीजल पे एक्साइज ड्यूटी कम की है, एक एक मिनट, भाजपा राज्यों को अगर छोड़ दिया जाए तो शेष राज्यों ने क्यों नहीं घटाने का काम किया?
बढ़ाई भी तो उन्हीं ने थी।
मैं ये पूछना चाहता हूँ। हमारे यहाँ तो योगी जी ने पेट्रोल पे भी अपनी जीएसटी घटाई है और डीजल पे भी जीएसटी घटाई। आप पता कर लीजिए, आप मध्य प्रदेश जाकर देखिए, मैं अभी तीन दिन पहले मध्य प्रदेश से आया हूँ, मेरी गाड़ी में डीजल कम था तो उसने कहा कि साहब डीजल ले लें, हमने कहा ड्राइवर से कहा ले लो, तो उसने केवल एक डेढ़ हज़ार का डीजल रहा। मैंने कहा क्यों? बोले अब बीस पचास किलोमीटर के बाद अपना बॉर्डर लग जाएगा, वहाँ बारह रुपये सस्ता है, यहाँ दस रुपये सस्ता है। वहाँ
मध्य प्रदेश में भी तो बीजेपी ही है,
अब आइए ना, तो अब घटे वहाँ दाम, हमने नहीं घटाए, हम एक उदाहरण दे रहे हैं। हरियाणा हो चाहे कहाँ, अब तो हर जगह दाम घट गए हैं, लेकिन केवल कांग्रेस राज्य में, राजस्थान में क्यों नहीं घटे? पंजाब ने सिर्फ इसलिए घटा दिए कि उन्हें किसानों के लिए अभी चुनाव में आना है। इसलिए महंगाई ऐसा कोई मुद्दा नहीं है। महंगाई अगर आप दूसरी तरफ देखिए, आर्थिक रूप से उसे समझने का प्रयास करिए, अगर पेट्रोल के दाम बढ़े हैं तो उससे निश्चित तौर पर गवर्नमेंट की आमदनी भी बढ़ी होगी, बढ़ी होगी। गवर्नमेंट ने ग्यारह सौ का कोविड का टीका फ्री में लगवाने का काम किया, जो सौ करोड़ पार कर गया। एक उत्तर प्रदेश
फ्री में कैसे हुआ विधायक जी? आपने फिर कहीं से लेकर जनता से, तो जनता को ही तो वापस किया।
कैसे?
हाँ,
आप सुनिए, ये कोई नया काम थोड़ी, इससे पहले भी तो सरकारें रही हैं, इससे सरकारें रही हैं, सरकार कोई अपने घर से दाम लाती है।
तब भी पोलियो वैक्सीन लगती थी, मुफ्त में ही लगी है। हाँ,
अच्छा, एक और कितने ऐसे लोग हैं जिनके ऊपर असर पड़ा है। आप महंगाई की बात करते हैं, आप जरा महंगाई में पता करिए कितनी मोटरसाइकिलें खड़ी दिखाई दे रही हैं। अगर महंगाई का असर है तो कोई मोटरसाइकिल खड़ी होनी चाहिए थी ना, कहीं खड़ाई खड़ी दिखाई देती है?
जनता कहती है मजबूरी है उसकी, करें तो करें क्या।
क्या करें, इस जब मोटरसाइकिलें नहीं थी तब जनता कैसे चलती थी? मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ। सबकी आमदनी बढ़ी है। अगर डीजल पेट्रोल के दाम बढ़े हैं तो उनका सेविंग भी उनकी बढ़ी है।
अच्छा, आप आमदनी के साथ काउंटर कर रहे हैं कि आमदनी बढ़ी है इसलिए महंगाई भी उसी के साथ बढ़ती चलेगी।
क्यों बढ़ी नहीं?
ठीक है,
ये आप आप अर्थशास्त्र का सीधा सिद्धांत है कि मुद्रा स्फीति और विकास दोनों साथ एक साथ बढ़ते हैं, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। ये अर्थशास्त्र का सिद्धांत है, हम नहीं कहते हैं। अगर आपकी बात मुद्रा बढ़ी है तो विकास भी बढ़ेगा,
ठीक है। विधायक जी, आपके संज्ञान में होगी ये बात, लेकिन खाद को लेकर बड़ी समस्या है यहाँ।
कोई समस्या नहीं है।
आप मानते कोई समस्या नहीं?
नहीं, ऐसा था, आपूर्ति में थोड़ी सी बाधा हुई। उसका कारण ये रहा कि प्राइवेट कंपनियों ने, चूंकि इनके पास कोई अपनी फैक्ट्री तो है नहीं, ये सब आयातित करती हैं, चाहे वो डीएपी हो और चाहे वो एनपीके हो। क्योंकि जो गवर्नमेंट की फैक्ट्री है उन्होंने तो बनाने का काम किया, इन्होंने कुछ आयात करने तो इन्होंने देखा कि गवर्नमेंट ने कहा कि हम इतने से ज़्यादा भी बिकने नहीं देंगे, तो इन्होंने आयात जो करने में अपनी कंजूसी की, उससे यहाँ आपूर्ति में थोड़ी सी समस्या हुई। लेकिन ऐसा कहीं नहीं है कि एक थोड़े दिन के लिए एकदम से, चूंकि बरसात खत्म हुई और बरसात के बाद एकदम से किसान तैयार हुआ, तो उसकी अपेक्षा अनुरूप उपलब्धता कम रही। लेकिन आज की तारीख में मैं समझता हूं कि खाद की इस तरीके की कोई मारामारी नहीं है।
ठीक है विधायक जी, एक और है, फर्रुखाबाद की जनता से एक दो साल पहले बात कर लूं, तीन चार साल पहले तक एक एक्सप्रेसवे था जिसको लेकर बहुत चर्चा थी और फर्रुखाबाद की जनता बड़ी खुश थी, सोचती थी कि रोजगार भी मिलेगा, बाकी तमाम चीजें भी बढ़ेंगी, सब साथ में बढ़ेगा, विकास भी होगा। लेकिन आपसे सीधा स्पेसिफिक नहीं है, लेकिन फिर भी आपसे जुड़ा हुआ है क्योंकि ये फर्रुखाबाद जिले से जुड़ा हुआ है। एक गंगा एक्सप्रेस था, निकलने को था, लेकिन अब नहीं निकल रहा है। आप यहाँ पर चार विधायक बीजेपी के हैं, सांसद भी बीजेपी के हैं, संयुक्त पूरी पावर है आपके पास, फोर्स है पूरी बीजेपी की, केंद्र में भी आप और राज्य में भी आप। इसके बावजूद आप बचा क्यों नहीं पाए उस एक्सप्रेसवे को, यहाँ पर क्यों नहीं रख पाए?
मैं आपसे दो प्रश्न पूछता हूँ। यमुना एक्सप्रेस वे यमुना जी के किनारे है क्या? आगरा से दिल्ली आप जाते हैं, यमुना एक्सप्रेस वे कहाँ है? कहाँ है?
आप बताइए, मेरे गंगा एक्सप्रेसवे का जवाब दीजिए।
मैं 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 उसी का प्रश्न का जवाब देता हूँ।
हाँ
नंबर एक। नंबर दो, 2008 में जब बसपा सरकार में गंगा एक्सप्रेस वे गंगा के किनारे से निकालने का डीपीआर बना था तो एनजीटी ने क्लियरेंस क्यों नहीं दी? दो बातों का बात, बात, बात जवाब दे दो, हम बता देंगे आपको क्या।
ठीक है, तब क्लियरेंस नहीं मिली थी, आप अभी भी यही कहते हैं कि एनजीटी ने क्लियरेंस नहीं दी, लेकिन इसके बावजूद कुछ समय पहले तक ये चर्चा खूब थी कि फर्रुखाबाद जिले से होकर गुजरेगा गंगा एक्सप्रेसवे।
चर्चा में होना और कानून के दायरे में आना दोनों में अंतर होता है।
चर्चा सिर्फ उसी बात की थी, ये सिर्फ राजनीतिक विरोधियों का वो है, इसमें कोई एक्सप्रेस वे का ऐसा कहीं चर्चा डीपीआर योगी जी की सरकार में नहीं बनी है कि गंगा के किनारे होके बनेगा। गंगा एक्सप्रेस वे उसका नाम है, गंगा एक्सप्रेस वे बनेगा। लेकिन कई ऐसी चीज़ें हैं जो 2008 को देखते हुए, दृष्टिगत रखते हुए सरकार ने देखा, एनजीटी ने उसका क्लियरेंस क्यों नहीं दिया था, उन्हीं बिंदुओं को दृष्टिगत रखते हुए गंगा एक्सप्रेस वे का निर्माण किया गया, प्रस्तावित है और फर्रुखाबाद को गंगा एक्सप्रेस वे से एक हाईवे लिंक के द्वारा जोड़ा जाएगा। वो समस्या, ऐसी कोई समस्या नहीं।
आप कह रहे हैं कि गंगा एक्सप्रेस पे कहीं से भी निकलेगा, लेकिन हाँ, फर्रुखाबाद से उसको जोड़ा जाएगा, कनेक्टिविटी बनी रहेगी। ठीक है, एक और चीज़ है, देखिए आप अपनी बातें कर रहे हैं, आपके अपने दावे हैं, लेकिन विपक्ष भी एक बात कह रहा है। समाजवादी पार्टी के एक नेता थे, जाने माने नेता हैं यहाँ के, उनसे मैंने बातचीत की तो उनका कहना था कि अगर सपा सरकार होती तो गंगा एक्सप्रेस में फर्रुखाबाद से निकलता, और अगर सपा सरकार आ जाती है तो अभी भी कुछ बिगड़ा नहीं है, गंगा एक्सप्रेस में फिर से वापस आ सकता है, उनका ऐसा कहना है।
ऐसा कहना ना, मैं उनसे आपसे एक प्रश्न अब पूछना अगर कभी भेंट हो, उनके ही कार्यकाल में अतिवृष्टि और सूखा राहत का एक पैसा आया था, ठीक है, जितनी जमीन का पैसा यहाँ ग्यारह सौ रुपये काश्तकार को मिल रहा था, कन्नौज और इटावा मैनपुरी में ग्यारह हजार मिल रहा था। हमारे फर्रुखाबाद को काश्तकार को सत्रह सौ रुपये मिल रहा था, उनके यहाँ इक्कीस हजार रुपये की चेक मिल रही थी। ये क्या था? उनकी सरकार थी तब फर्रुखाबाद उनकी नज़र में नहीं था। एक नंबर दो, राशन का वितरण कैसे होता है, ऐसे कई गांव वाले ये नहीं जानते थे कि राशन कितना मेरे गांव में आता है। ये योगी जी का खेल है कि उन्होंने सबे जनवा दिया कि आपके यहाँ कितना राशन आता है। और मैं आपको उदाहरण दे के बता रहा हूँ, एक गांव है जरारी, जहाँ से पूर्व विधायक जहाँ के रहने वाले हैं, उस गांव में जब पहली बार तीन ट्राली एक साथ राशन पहुंचा है तो कई लोगों ने हमें फोन किए कि विधायक जी हम तो पता ही नहीं था कि इतना गेहूं आता है हमारे यहाँ। ये हालत थी समाजवादी की। समाजवादी कुछ नहीं करना चाहती, समाजवादी सिर्फ परिवारवादी है और अराजकता को बढ़ाने वाली पार्टी, ये जनता खूब जानती है। जितना ये ऊधम मचाते हैं उनके सामने चेहरा दिखाई देने लगता है, उनके सामने बारह से सत्रह, उनके सामने चार से सात, उनके सामने पचानवे से पीछे की जो भी सरकारें रही हैं वो सारे चेहरे इन्हें दिखाई देते हैं, इन्हें कुछ नहीं। अब तो फिर राम मंदिर भी जाने लगे, अब तो वो मथुरा भी जाने लगे। मैं पूछना चाहता हूँ, अगर इतना ही प्रेम था तो राम भक्तों पर गोली किसने चलवाई?
सुरक्षा भी एक बड़ा मुद्दा है। ये अच्छी बात है कि जब क्षेत्र में गए, जब चर्चा की तो लोगों ने बताया कि सुरक्षा को लेकर आपने खूब काम किया है, सुरक्षा भी दिखती भी है कि सुरक्षा आपने बढ़िया किया है, कानून व्यवस्था ढंग की की गई है। आपको क्या लगता है कि और व्यवस्था को और बढ़िया करने का जरूरत है अभी, या फिर इतना ही था?
नहीं, अभी जरूरत है।
जरूरत यह है कि थाने में आने वाला हर फरियादी की समस्या का समाधान सही रूप से हो, न्याय संगत हो, इसकी आवश्यकता है, जिसका सुधार अतिशीघ्र होगा। अब की बार योगी जी जब सरकार बनने के बाद हर फरियादी को उसका न्याय मिलेगा।
ठीक है, एसएसपी कार्यालय, एसपी कार्यालय तक ठीक है, लेकिन अगर चौकी थानों में भ्रष्टाचार नहीं रुकेगा तो कानून व्यवस्था कैसे ठीक हो पाएगी?
आप अभी आपने एक बात कही कि एक डेढ़ साल कोरोना काल में निकल गया, पौने पाँच साल हुए सरकार को, एक कोरोना काल के कार्यकाल को डेढ़ साल को निकाल दीजिए, कितने दिन सरकार चली? कितने दिन चली? तीन साल सरकार चली। तीन साल में आपको इतना बड़ा परिवर्तन नजर आता है। बच्चा कोई पैदा होता तो तीन साल में स्कूल जाने काबिल नहीं हो पाता, सही तरीके से चलना फिरना सीख पाता है। लेकिन ये तो योगी जी की कर्मठता थी, ये उनकी निपुणता थी, ये उनकी योग्यता थी, जिसके ऊपर उन्होंने कोरोना काल को भी देखते हुए हर परिस्थिति में आम जनता का ध्यान रखा है और उसके लिए कार्य किया है, जिसके लिए मोदी जी निरंतर प्रयासरत रहते हैं, उन सारी योजनाओं को मूर्त रूप देने का काम किया।
ठीक है विधायक जी, कानून व्यवस्था पर बात हो गई, महंगाई पर बात हो गई, अन्य मुद्दों पर भी बात हो गई, शिक्षा व्यवस्था पर बात करना बहुत जरूरी है। शिक्षा के क्षेत्र में आपने क्या करा है?
आप पहले तो मैंने क्या करा है इस शब्द को छोड़िए, आप पहले ये देखिए पूरे प्रदेश की सरकार ने क्या किया। पहले आप जब किसी गांव में जाते थे, स्कूल की बिल्डिंग बड़ी टूटी फूटी पुरानी जैसी दिखे, तो ये मानसिक रूप से हमें समझ में आ जाता था कि ये बेसिक शिक्षा का विद्यालय का भवन होगा। अब आप जरा जाइए एक विद्यालयों गांव में, बहुत अच्छा फूल पत्ती से पर्यावरण से संबंधित, और
हर विद्यालय नहीं है विधायक जी, हर विद्यालय की स्थिति ऐसी नहीं है।
मैं ज़्यादा नहीं कह सकता, लेकिन मैं ये दावा कर सकता हूँ कि पचासी से नब्बे परसेंट हमारे क्षेत्र के विद्यालय ऐसे हैं, और जो हैं वो अंडर प्रोसेस है, उनका भी इसी तरीके से उच्चीकरण होगा। नंबर एक। नंबर दो, पहले जब छात्र स्कूल में जाता था उसकी जो खाकी ड्रेस होती थी और गांव के बच्चे जब चमक धमक वाली ड्रेस और टाई लगा करके स्कूल जाते थे तो बच्चे में एक हीन भावना ऑटोमेटिक पैदा होती थी, अरे हम तो गरीब के हैं। माननीय योगी जी ने सबसे बड़ा परिवर्तन किया, सबसे बड़ा परिवर्तन किया जो बच्चों की ड्रेस उन इंग्लिश मीडियम स्कूलों के समक्ष की, उनको टाई, झोला, जूता, मोजा, आज सारे चीज की व्यवस्था की और उनके भोजन की गुणवत्ता में भी सुधार करने का काम किया। और अब एक नया और उससे बड़ा काम हो गया। पहले आरोप लगता था कि अध्यापक, हेड मास्टर या बीएसए विभाग मिलकर के इसमें कमीशनबाजी कर लेते हैं। माननीय योगी जी ने अब सीधा पैसा ट्रांसफर गार्जियंस के खाते में कर दिया। अब पूरा का पूरा पैसा उसके खाते में जाएगा। अब जैसी मर्जी है वैसी ड्रेस बनवाइए बच्चे को, उस जिस जिस तरीके का सरकार के द्वारा मानक निश्चित है। नंबर एक। नंबर दो, मैं आपको बताऊं, ये भोजपुर विधानसभा है, जहां पहले इंग्लिश मीडियम स्कूल हमारे कमालगंज में चलता था, तत्कालीन शिक्षा मंत्री श्रीमती अनुपमा जायसवाल जी यहाँ आई थी, मैंने उस स्कूल का विजिट कराया था और मैंने उनसे अनुरोध किया था कि अगर पूरे प्रदेश में आप लागू ना कर सकें तो हमें इतनी अनुमति दे दें कि हर न्याय पंचायत स्तर पर ये इंग्लिश मीडियम का स्कूल चले। मैं गर्व के साथ ये कह सकता हूँ कि विधानसभा में जिस दिन उन्होंने ये कहा कि माननीय योगी जी ने इस बात की अनुमति दी है कि हर न्याय पंचायत स्तर पर इंग्लिश मीडियम स्कूल होंगे, मैं उस संयोग से उस दिन उनके पीछे ही बैठा था, तो उन्होंने कहा कि ये आपकी देन है, ये हर पूरे प्रदेश में इंग्लिश मीडियम स्कूल बेसिक शिक्षा के अंतर्गत हर न्याय पंचायत स्तर पर एक इंग्लिश मीडियम स्कूल है, जहां बच्चों को पढ़ाई लिखाई में अच्छी सुविधा होती है, क्योंकि वहां जो सिलेक्शन हुआ है वो अच्छे टीचर्स का छांट करके अच्छे टीचर्स को लगाया गया है।
ठीक है विधायक जी, आखिरी सवाल से पहले एक सवाल रहेगा कि अधिकारियों के साथ, प्रशासन के जो अधिकारी हैं उनके साथ आपकी बनती नहीं दिखती, ब्यूरोक्रेसी के साथ आपका जो तालमेल है वैसा नहीं दिखता जैसा आपके साथी विधायकों और सांसद जी के साथ दिखता है। तो ब्यूरोक्रेसी से आपकी क्यों नहीं बन पाती? एक घटना भी याद आ गई थी मुझे बात करते करते, आपने एक बार शौचालय को लेकर भरे मंच से अधिकारी से कह दिया था, आज से तीन साल पहले की घटना है वो शायद, आपने मंच से कहा था कि शौचालय चेक करवाओ, इतने नहीं बने हैं। तो आपके अधिकारियों के साथ बनती क्यों नहीं दिखती? कोरोना काल में भी एक छुटपुट ऐसी घटनाएं देखने को मिली, ब्यूरोक्रेसी के साथ आपकी क्या है?
बताइए। नहीं, कैसे नहीं, उस घटना को आपने बताया, उसको बनने न बनने से नहीं, आप अधिकारियों से पता करिए। मेरे अधिकारियों से सबसे अच्छे संबंध है। वर्तमान जिला अधिकारी हैं चाहे तत्कालीन जिला अधिकारी रहे हों,
नहीं, काफी काफी लोगों ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को पत्र लिखकर काफी विधायकों ने ये बात कही थी कि ब्यूरोक्रेसी उनकी सुनती नहीं है, तो यहाँ ऐसी समस्या नहीं है।
हमें तो कोई समस्या नहीं है। हमने सबसे ज़्यादा विकास कार्य कराए हैं अपने यहाँ। हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा कानून व्यवस्था के लिए आप तीन थाने हैं मेरी विधानसभा में, मोहम्मदाबाद, जहानगंज, कमालगंज। पता कर लीजिए कि किस तरीके से रहा है। ये आरोप ठीक नहीं है कि मेरी बनती नहीं है, ये है कि मेरी सबसे बनती है।
आप मुखर होकर बोल लेते हैं।
बस अपनी बात, सही बात जो जनहित में है, जो आम जनता के हित में है, अगर अधिकारी उसमें धूल डालने का प्रयास करेगा तो मैं उसे स्वीकार नहीं करूंगा।
ठीक है, अब विधायक जी आखिरी सवाल मेरा ये रहेगा कि पिछली बार तो प्रचंड बहुमत मिला, बम्पर जैकपॉट लगा, इस बार कहाँ आंक रहे हैं? क्योंकि आप आपने कहा कि मैं पार्टी का कार्यकर्ता हूँ, सीधे आपने उस बात को वैसे रखा, तो इसको बताइए कि आप कहाँ समझ पा रहे हैं कि कहाँ तक इस बार सीटें जो हैं कितनी बढ़ेंगी, अगर बढ़ेंगी तो, तो कितनी सीटों को आप समझ रहे हैं इस बार?
फिर एक बार तीन सौ पार,
पिछली बार तीन सौ पच्चीस का आंकड़ा रहा था एनडीए का, इस बार कितना देखते हैं आप?
हम बता तो रहे हैं, फिर एक बार तीन सौ पार,
तीन सौ पार।
तीन सौ पार।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया विधायक जी हमें समय देने के लिए, बातचीत करने के लिए। तो ये थे हमारे साथ भोजपुर के विधायक नागेंद्र सिंह राठौर जी, जिन्होंने बड़ी खूबसूरती के साथ हमारे सभी सवालों के जवाब दिए। इन सब तमाम मुद्दों को लेकर हमने बातचीत की, चर्चा की और इन्होंने उसी तरीके से समस्या के साथ समाधानों पर भी बात की है।
यही चुनावी चर्चा हमारी लगातार जारी रहेगी। ऐसे ही हम तमाम विधायकों से आपका तारुफ कराते रहेंगे और जानते रहेंगे कि दरअसल इस समय प्रदेश क्या सोच रहा है, प्रदेश में माहौल क्या है। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद। यहाँ एक ऐसे नेता के साथ आज मैं बातचीत करूं जो दरअसल चर्चा में रहे। इस बार जो चुनाव में आप जाएंगे तो आप अपने स्थानीय स्तर पर जाएंगे या फिर योगी जी के चेहरे पर जाएंगे चुनाव में?
हर खिलाड़ी कैप्टन के अंडर में ही खेलता है और कैप्टन के दिशा निर्देशन में काम करता है।
खोलते ही आपने बड़ी शानदार तरीके से घुमा दिया बातों को। हम लोग जब आ रहे थे हमारी तबीयत तो दुरुस्त है, बढ़िया है, लेकिन गाड़ी की तबीयत खराब हो गई क्योंकि सड़कों की जो तबीयत है वो ठीक नहीं नजर आई। गड्ढों में सड़क है या सड़क पर गड्ढे, ये आप भी अच्छे भली भांति जानते हो। आपकी विधानसभा में आपने कोरोना काल पर काबू पाने के लिए क्या कुछ किया? परीक्षा देनी है आपको, लेकिन उससे पहले एक और परीक्षा है, वो है पार्टी टिकट की परीक्षा। आप अखिलेश यादव जी को कहाँ आंक रहे हैं अपने कैप्टन के मुकाबले में?
कहीं का ईंट कहीं का रोड़ा और भानुमति से कुनमा जोड़ा।